कई बार हम लोग व्रत रखते हैं और व्रत में कभी-कभी हम सोचते हैं कि हम बिना नमक का खाना खा लें, लेकिन समझ में नहीं आता कि हम क्या खाएँ। तो आज हम आपके लिए कुछ ऐसी ही रेसिपी लेकर आए हैं जो हमने बिना नमक के बनाई है। आप इन रेसिपीज़ को किसी भी व्रत में बनाकर खा सकते हैं और बनानी भी बहुत ही आसान है, साथ ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर ये तैयार होती हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी कौन सी वाली रेसिपी सबसे ज़्यादा पसंद आई। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं पहली रेसिपी की तरफ। यहाँ पर हमने आलू लिया था जिसको हमने छील लिया है और छीलने के बाद इसके पतले पतले स्लाइसेस काट लिए हैं और इसको चार पांच बार पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। जब तक आपका पानी बिल्कुल साफ़ ना हो जाए तब तक आप आलू को पानी से धो लें, जिससे कि आपका आलू का स्टार्च निकल जाएगा। उसके बाद हम एक किचन टॉवल ले लेंगे या फिर कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लें और उसके ऊपर आलू को इस तरह से फैला लें। हमें आलू का पानी पूरी तरह से सुखा लेना है, आलू में पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। तो हमने इसके ऊपर आलू को फैला दिया है। आप चाहें तो इसे आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें, इसका पानी सूख जाएगा, या फिर आप कपड़े से हल्का सा इस तरह से रब कर दें और इसका पानी सुखा लें। जल्दी है तो आप इस तरह से रब कर लें। तो हमने इस तरह से यहाँ पर इस आलू का पानी सुखा लिया है। अब इसको बनाने के लिए चलते हैं गैस की तरफ। हमने गैस के ऊपर पहले से ही तेल करने के लिए रख दिया था। तेल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। आप व्रत में जो भी घी तेल खाते हैं वो ले सकते हैं। और घी तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाने के बाद आप इसमें आलू के स्लाइसेस डाल दें और इसको आप मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर दें। इसको हम अलटते पलटते हुए फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये गोल्डन कलर के ना हो जाएं। आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे फ्राई होते जा रहे हैं तो इनका कलर आपको थोड़ा सा चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसको फ्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं। तो देखिए इसमें हल्का हल्का सा गोल्डन कलर आने लगा है। अभी हम इनको तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि ये पूरी तरह से गोल्डन ना हो जाए। अगर आप आलू को अच्छी तरह से नहीं धोएंगे तो आलू का कलर भी चेंज हो जाएगा और आलू चिपकने भी लगेंगे। इसलिए आलू को पानी में तीन चार बार अच्छे से वॉश करना बिल्कुल भी ना भूलें। आलू की स्लाइसेस अब यहाँ पर फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इसको कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। तो आप इस तरह से इनको बाहर निकाल लें और चाहे तो टिश्यू पेपर के ऊपर रख लें, जिससे कि इसमें जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा। अभी हम इनको साइड में रख देते हैं। आप वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा, फिर हम आपको बताएंगे कि इसमें अभी हमें और कुछ भी डालना है, वो हम आपको सबसे लास्ट में दिखाएंगे। अब चलते हैं दूसरी रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पर हमने पनीर के कुछ पीस लिए हैं, साथ ही कुट्टू का आटा लिया है। आप चाहें तो कुट्टू के आटे की जगह सिंगाड़े का आटा भी ले सकते हैं, दोनों ही व्रत में खाए जाते हैं। कुट्टू के आटे में हम काले मिर्च पाउडर डाल देंगे, साथ ही बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और इसमें हम बारीक कटा हुआ हरी धनिया पत्ती डाल देंगे। आप अपने अकॉर्डिंग कुट्टू का आटा कम या ज़्यादा ले सकते हैं। हम इस एक ही बैटर से आपको तीन रेसिपी बताएंगे। इसमें हमने हरा धनिया डाल दिया है और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें हमने नमक बिल्कुल भी नहीं डाला है, हम इसको बिना नमक के ही बनाएंगे। हरी मिर्च और काले मिर्च पाउडर डालने से इसमें टेस्ट आ जाएगा। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। इसका जो भी बैटर हमें बनाना है वो ना तो बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। इसमें सारा पानी आप एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएं और इसको इस तरह से चलाकर अच्छे से मिक्स कर लें। इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। हमने यहाँ पर कुट्टू के आटे को अच्छी तरह से घोल लिया है। आप देख सकते हैं ना तो ये बहुत ज़्यादा पतला है ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। अब हम इसमें पनीर के पीस डाल देंगे। आप पनीर के पीस अपने अकॉर्डिंग मोटे या पतले काट सकते हैं, थोड़े मोटे ही रखें तो ज़्यादा सही रहेगा। तो हमने यहाँ पर थोड़े से पीस इसमें डाल दिए हैं। अब इनके ऊपर हम इस तरह से ये कुट्टू का आटा लगा देंगे। सारे पीस आप एक साथ ना डालें, थोड़े ही पीस इसमें डालें। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। हमने गैस के ऊपर पहले ही कढ़ाई में तेल गर्म करने के लिए रख दिया था। अब इसमें हम ये पनीर के पीस कुट्टू के आटे में इस तरह से लपेटते हुए डालते जाएंगे। हम यहाँ पर कुट्टू के आटे के पनीर के पकौड़े बना रहे हैं। ये पकौड़े बिना नमक के भी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। एक बार में जितने पीस कढ़ाई में आए उतने ही डालें और इसको मीडियम फ्लेम पर हमें फ्राई करना है, ना तो लो फ्लेम पर करना ना ही हाई फ्लेम पर करना है। इनको इस तरह से एक साइड से सिकने पर हम पलट देंगे और दोनों साइडों से अलटते पलटते हम इनको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। पनीर खाने में हल्का हल्का मीठा लगता है, इसलिए पनीर के पकौड़े बिना नमक के भी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। हमारे पनीर के पकौड़े यहाँ पर बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इनको कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम बाकी के भी पकौड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। पनीर तो वैसे भी बहुत ही हेल्दी होता है और आप व्रत में अगर इसके पकौड़े बनाकर खाएंगे तो आपको हेल्दी और टेस्टी सा नाश्ता और खाना खाने के लिए मिल जाएगा। तो हमने पकौड़े बना लिए, अब हम इन्हें साइड में रख देते हैं। अब चलते हैं हम तीसरी रेसिपी की तरफ। तो हमने यहाँ पर आलू की कुछ पतली पतली स्लाइसेस काटी हैं जिसको हमने पानी में डुबो कर रखा हुआ है। इसको हमने तीन चार बार पानी से पहले से ही अच्छे से धो लिया था। हमारा वही बैटर बचा है। हमने आपसे कहा था कि हम इसी एक बैटर से तीन रेसिपी बनाएंगे। तो हम इसी बैटर में आलू के ये स्लाइसेस डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती इसमें और डाल देंगे और फिर इसको हम इस तरह से चलाकर मिक्स कर लेंगे। हमें आलू के साथ ये कुट्टू का आटा अच्छे से लपेट लेना है। अगर आपका आटा पतला है तो आप थोड़ा सा कुट्टू का आटा उसमें और मिला सकते हैं। हमारी कढ़ाई में तेल यहाँ पर पहले से ही गर्म है। हम इस तेल में ये आलू लपेट कर डालते जाएंगे और हमें इसी तरह से आलू के भी ये पकौड़े तैयार कर लेने हैं।
तो जितने कढ़ाई में एक बार में आएँगे उतने आलू आप डाल दें और इसको भी मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लें। जब ये एक साइड से फ्राई हो जाएँ तो इनको पलट दें। अगर ये थोड़ा सा आपस में चिपक जाते हैं तो इनको इस तरह से आप थोड़ा सा हिलाएंगे तो ये एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। इन आलू के पकौड़ों को भी हम मीडियम फ्लेम पर दोनों साइडों से पलटते पलटते अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये दोनों साइडों से गोल्डन कलर के नहीं हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी कौन सी वाली रेसिपी सबसे ज़्यादा पसंद आई। ये आलू के पकौड़े हमारे यहाँ पर अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। अब इन्हें भी हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं और इसी तरह से बाकी के पकौड़े भी हम तैयार कर लेंगे। अब चलते हैं चौथी रेसिपी की तरफ। हमारा वही कुट्टू का बैटर यहाँ पर बचा हुआ है। हमने एक आलू को कद्दूकस कर लिया था, उसको हमने पानी में ही कद्दूकस किया था और उसको भी दो तीन बार पानी से अच्छे से धो लिया, जिससे आलू का स्टार्च निकल जाएगा और उसका कलर भी नहीं चेंज होगा। इस आलू के लच्छे को हम इस कुट्टू के बैटर में डाल देंगे और उसको भी इस तरह से चलाकर मिक्स कर देंगे। इस रेसिपी को हम बहुत ही कम तेल में बनाने वाले हैं, इसे हम फ्राई नहीं करेंगे। तो उसके लिए हमने गैस के ऊपर एक तवा रख दिया है। इसको हम घी या तेल लगाकर पहले ग्रीस कर लेंगे। तवे को अच्छी तरह से गर्म हो जाने देंगे। तवा हमारा यहाँ पर गर्म हो चुका है। अब हम इसके ऊपर ये बैटर डालेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग बैटर कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। उसके बाद हम इस बैटर को इस तवे के ऊपर अच्छे से फैला देंगे। हम यहाँ पर कुट्टू के आटे का chilla बना रहे हैं, जिसको हमने आलू के साथ बनाया है। तो इसको हम यहाँ पर अच्छी तरह से फैला देंगे। उसके बाद इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पर सिकने देंगे। इसके चारों तरफ आप हल्का हल्का घी या तेल डाल दें और इसको पहले हम एक साइड से अच्छे से सिक जाने देंगे। जब ये एक साइड से सिक जाएगा तो ये ऊपर से हल्का हल्का सा ड्राई हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि ये ड्राई हो चुका है। अब हम इसको पलट देंगे। तो इस तरह से आप इसको हल्का सा किनारों से हटाएं और इसको पलट दें। बहुत ही आसानी से पलट जाता है, पलटने में भी इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। एक साइड से सिकने के बाद अपने आप ही उतर जाएगा। और इसको हम इसी तरह से दोनों साइडों से अच्छी तरह से सेक लेंगे। हमने इसमें आलू को कद्दूकस करके डाला था, इसलिए वो भी बहुत ही आसानी से पक जाएगा। इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पर हमारा ये कुट्टू के आटे का chilla भी बनकर तैयार है। अब चलते हैं इन रेसिपीज़ को सर्व करने के लिए। तो सबसे पहले हम आलू की जो कतली हमने बनाकर तैयार की थी उसके ऊपर काली मिर्च पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे, जिससे कि ये खाने में और ज़्यादा टेस्टी लगेगी। उसके ऊपर हम बारीक कटा हुआ हरी धनिया पत्ती डाल देंगे, जिससे देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगने लगेगा और खाने का भी मन करेगा। फिर हम नींबू लेंगे और ये नींबू का रस हमें आलू के पकौड़ों के ऊपर डालना है। साथ ही इस आलू की कतली पर डालना, पनीर के पकौड़ों पर हम ये नींबू का रस नहीं डालेंगे। तो इन दोनों चीज़ों पर हम ये नींबू का रस डाल देंगे, जिससे ये खाने में और ज़्यादा टेस्टी लगने लगेंगी। पनीर तो ऑलरेडी वैसे ही मीठा होता है तो उस पर आप ना डालें तो पनीर के पकौड़े ऐसे ही अच्छे लगेंगे। साथ ही ये आलू के चीले रखें और आप दही के साथ या फिर चाय के साथ इन रेसिपीज़ को खा सकते हैं। रेसिपी व्रत में खाने में बहुत ही ज़्यादा आपको टेस्टी लगेंगी। हमारी इस व्रत की थाली में आलू के पकौड़े हैं, पनीर के पकौड़े हैं, कुट्टू के आटे का chilla है, आलू की कतली है। तो आप इन रेसिपीज़ को किसी भी व्रत में बनाकर खा सकते हैं। ये सभी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। आई होप आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। साथ ही आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी कौन सी रेसिपी सबसे ज़्यादा पसंद आई। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स के बीच इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल वाली घंटी को ज़रूर दबाएँ, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा। आप हमारी इन रेसिपीज़ को एंजॉय करें। हम आपसे नए रेसिपीज़ के साथ नए वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।